अंचल की सबसे हाई प्रोफाइल सीट वाराणसी से बसपा ने सैयद नियाज़ अली को टिकट दिया है। हम बात करेंगे सैयद नियाज़ अली से कि किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे। सर, सबसे पहले उत्तर प्रदेश टाइम्स से आपका स्वागत है।
मैं सैयद नियाज़ अली मंजू, वाराणसी लोकसभा 77 से bahujan samaj party की राष्ट्रीय अध्यक्ष अध्यक्षा बहन मायावती जी ने मुझको टिकट दिया है। हमारा चुनाव चिन्ह, चिन्ह हाथी है। मैं सबसे पहले बनारस की, काशी की सम्मानित जनता से इस बात के लिए अपील करता हूँ कि भारी से भारी मतों से हमको जिताने का काम करिए, bahujan samaj party को जिताने का काम करिए। हाथी पे बटन दबा करके दलितों की, पिछड़ों की सरकार बनाने का काम करिए। मैं आप सभी लोगों से इस बात के लिए निवेदन करता हूँ और मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा।
क्या मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाएंगे? एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से प्रदेश अध्यक्ष अजय राय हैं, तो किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाएंगे आप?
देखिए, मुद्दों की कोई कमी नहीं है। हम बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी के रहने वाले हैं। मैं यहीं पैदा हुआ हूँ, यहीं बड़ा हुआ हूँ और यहीं से स-, और विगत 30 वर्षों से, 35 वर्षों से मैं समाज सेवा का काम कर रहा हूँ। मैं सन 1995 से लेकर 2000 तक सभासद था। इसी बार वाराणसी की नगर निगम में नगर निगम का कार्यकारिणी का सदस्य था। 2012 में विधानसभा का चुनाव भी लड़ा था शहर दक्षिणी विधानसभा से। और सामाजिक कार्य करना, जनता की सेवा करना, मजलूमों की के ख़िलाफ़ मजलूमों की खिदमत करना, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना, ये हमारा धर्म है, ये हमारा कर्तव्य है। अब मैं इसका लगातार विगत 30 वर्षों से पालन करता चला आ रहा हूँ। बनारस में मुद्दों की कोई कमी नहीं है। 10 वर्ष की सरकार ने इतना बड़ा बड़ा मुद्दा दिया है। सबसे बड़ा मुद्दा बनारस के अंदर नहीं, पूरे देश, पूरे प्रदेश के अंदर बेरोज़गारी का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा है, बिजली का मुद्दा है, पानी का मुद्दा है और साथ ही साथ व्यापारी, व्यापारियों का बहुत बड़ा मुद्दा है। इन मुद्दों को लेकर के इनके उत्थान के लिए, इनके समाधान के लिए bahujan samaj party पूरी तरीके से बहन मायावती जी, जो हमारी bahujan samaj party की राष्ट्रीय अध्यक्षा हैं, वो पूरी तरीके से लड़ने के लिए, इन मुद्दों के लिए लड़ने के लिए तैयार हैं और समाज के सभी जाति धर्म के मानने वालों के, के उत्थान के लिए हमेशा प्रयासरत रही हैं और रहेंगी।
बीजेपी विकास के मुद्दे की बात करती है और हमेशा विकास, तो वाराणसी में क्या लगता है कि 10 सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई विकास नहीं किया?
देखिए, अगर कुछ फ्लाईओवर्स बन गए, कुछ सड़कें बन गई, तो इसका मतलब ये नहीं है ये विकास नहीं है। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन विकास उसको कहते हैं कि बनारस के अंदर, बाबा विश्वनाथ की नगरी के अंदर काशी व्यापारियों का विकास होना चाहिए, आम जनता को राहत मिलनी चाहिए, बिजली जो है सस्ती होनी चाहिए, वाटर टैक्स सस्ता होना चाहिए, आज जो है उनके हाउस टैक्स सस्ता होना चाहिए। आज बनारस की जनता त्राहिम नगर निगम द्वारा जो मनमाने तरीके से हाउस टैक्स लगाया जा रहा है, मकान को कमर्शलाइज कमर्शलाइज करके मकान पर हाउस टैक्स बढ़ाया जा रहा है, ये कम बड़ा मुद्दा नहीं है। कोई गरीब आदमी जो है अपनी छोटी सी दुकान अपने मकान के अंदर अगर बना करके किसी को किराए पर अगर उसने दे दिया है तो नतीजा ये है कि उसके पूरे मकान को कमर्शलाइज करके और उसका असेसमेंट बढ़ा दिया गया है, उसके ऊपर टैक्स लगा दिया गया है। अब वो दो पाँच सौ रुपये महीने पर उसने अगर दुकान दिया है और उसका टैक्स जो है बीस हज़ार रुपया है, तो ऐसी स्थिति में गरीब आदमी, मिडिल क्लास आदमी, लोअर क्लास आदमी बहुत बुरी तरीके से परेशान है। और बनारस ही में नहीं, पूरे पूर्वांचल, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर।
तो क्या सुधार करने की ज़रूरत है, क्या करेंगे जीतने के बाद आप?
जीतने के बाद हम हाउस टैक्स कम कराने का काम करेंगे, बढ़े हुए हाउस टैक्स को कम कराने का काम करेंगे। बिजली को जो है पूरे बनारस के अंदर जो है कुटीर उद्योग जो है उनको बिजली सस्ती सस्ती मुहैया कराने का काम करेंगे। व्यापारियों के उत्थान के लिए जो भी काम होगा, वो व्यापारियों के तरक्की के लिए, उसके उत्थान के लिए जो भी प्रयास होगा उस प्रयास को करने का काम करेंगे। कुटीर उद्योग को बढ़ावा देने का काम करेंगे। आज बनारस जो है सीवर लाइन बनारस के अंदर जो है आप उठा करके देख लीजिए, पूरी सीवर लाइन बनारस की जो डैमेज हो चुकी है। एक अच्छा बड़ा प्लान करके सही तरीके से संबंधित विभाग से बैठ करके इस पूरे बनारस के अंदर आज़ादी के पहले की सीवर लाइन है और सारी सीवर लाइन बनारस के अंदर सौ वार्ड नब्बे वार्ड में पूरी सीवर लाइन जो डैमेज हो चुकी है। तो इन तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिस मुद्दों को जो ज्वलन समस्या है उसका समाधान करने का हर संभव प्रयास किया जाएगा।
विकास के मुद्दे और अपराध मुक्त बनारस उत्तर प्रदेश की बात की जा रही, तो क्या लगता है कि योगी सरकार कितना इस पे काम कर चुकी है?
देखिए, मैं किसी सरकार के ऊपर दोष देने का काम नहीं कर रहा हूँ। उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी योगी नाथ जी हैं, वो भी प्रयासरत हैं, लेकिन हकीकत तो ये है कि उत्तर प्रदेश के अंदर या बनारस के अंदर अपराध रुका नहीं है, अपराध लगातार हो रहा है। चाहे बनारस हो, जौनपुर हो, अब तमाम ऐसे शहर हैं जहां पर आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश में अपराध में कोई बहुत कमी नहीं आई है। अपराधी अपराध कर रहे हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, अपराधी अपराध कर रहे हैं। अब कुछ जगहों पर जाहिर से कुछ जगहों पर बहुत सी कमी आई होगी, लेकिन अपराधी अपराध कर रहे हैं।
बाबा तो कहते हैं हम बुलडोजर चला रहे हैं अपराधियों पर।
देखिए, बाबा जो है हमारे सम्मानित मुख्यमंत्री हैं, बुलडोज़र चला रहे हैं, तो जो भाई जो भी नियम कायदा कानून के अंतर्गत समझते होंगे वो कार्य कर रहे हैं, उसको तो बाबा ही जानते होंगे। लेकिन हम इस बात को से जो भी कार्य किया जाए, चाहे सरकार करे, चाहे जनता, हमारे जो भी अधिकारी करें, नियम कायदा कानून को देखते हुए कार्य करना चाहिए, ये हमारा सोचना है।
अच्छा, आपको बनारस में पांच ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो बदलनी चाहिए, अभी भी सही नहीं हुई है दस सालों में?
देखिए, पांच ऐसी चीज़ों में तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अच्छे जितने भी अच्छे हो सकें सरकारी, सबसे बड़ी पहली बात जितने भी नगर निगम के स्कूल हैं, सरकारी स्कूल हैं, उनको जो उनकी शिक्षा का स्तर वहाँ पर ऊंचा होना चाहिए, उसका सुंदरीकरण होना चाहिए। Convent school, private convent school की तरह कारपोरेशन के भी स्कूल का उत्थान होना चाहिए, अच्छे टीचर्स उसमें होना चाहिए, अच्छी बच्चों को जो है समाज के दबे कुचले जो भी लोग हैं उनके बच्चों को अच्छी निःशुल्क शिक्षा होनी चाहिए, स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, अच्छे हॉस्पिटल की सुविधा हो, जो हॉस्पिटल अच्छे सरकारी चल रहे हैं उसके अंदर विशेष सुविधा होना चाहिए जिससे गरीबों का गरीब अपना इलाज कर सके। इन सब चीज़ों का बनारस। तीसरे ही अच्छे पार्कों का सुंदरीकरण होना चाहिए, पार्कों का बहुत ही अच्छा सुंदरीकरण होना चाहिए और नगर में सफाई की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए जिससे कि बाहर से आने वाले पर्यटक जो भी टूरिस्ट हमारे शहर में आते हैं वो देखने के बाद काशी से उनका विशेष लगाव हो जाए और बार बार काशी आए, जिससे कि हमको पर्यटन को बढ़ावा मिल सके। और अपराध मुक्त होना चाहिए। समाज में इस तरह का जो भी अपराध कोई किसी तरह का कोई अपराध होता है तो उस पर जो है प्रशासन पूरी तरीके से कंट्रोल करे, पूरी तरीके से निगरानी करे, जिससे कि अपराध ना हो सके। पेट्रोलिंग होनी चाहिए और जनता से बहुत ही मधुर व्यवहार होना चाहिए। प्रशासनिक जो भी लोग हैं जनता से बहुत ही मधुर व्यवहार होना चाहिए, उनका संबंध जो है बहुत अच्छा होना चाहिए, जिससे कि वो इस बात का एहसास हो के हो सके कि अगर जो पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए है, हमारी अपनी है, हमारे अपने परिवार की है, और जो व्यक्ति अगर अपराध करता है तो उसको जो है अपराधी की श्रेणी में रखा जाए।
ये थे हमारे साथ बसपा के प्रत्याशी सैयद नियाज़ अली जी, जिन्होंने सरकार से स्वास्थ्य, शिक्षा एवं रोजगार जैसे मुद्दों पर घेरने का काम किया। सुरेंद्र गुप्ता, Uttar Pradesh टाइम्स, वाराणसी।